Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So पिछले क्लास में हमने लेक्चर वन कंप्लीट किया था बच्चों। टॉपिक चल रहा था हमारा केमिकल थर्मोडायनेमिक्स या कह लीजिए केमिस्ट्री वाली थर्मोडायनेमिक्स। गाइस अब हम सेकेंड लेक्चर आज से कंटिन्यू करने जा रहे हैं और आपको पिछले लेक्चर की कुछ झलकियाँ भी बताएँगे कि पिछले लेक्चर में हमने क्या क्या पढ़ा। पिछले लेक्चर में हमने चैप्टर की स्टार्ट की थी थर्मोडायनेमिक्स के इंट्रोडक्शन के बारे में और बताया था कि इसमें कौन कौन सी चीज़ें इन्वॉल्व होंगी। फिर हमने सिस्टम और सराउंडिंग को डिफाइन किया कि सिस्टम और सराउंडिंग का जो एडिशन होता है वो यूनिवर्स होता है। फिर हमने बाउंड्रीज बताई, डिफरेंट टाइप ऑफ बाउंड्री। फिर हमने डिफरेंट टाइप ऑफ सिस्टम बताया कि ओपन सिस्टम, क्लोज सिस्टम और जो आइसोलेटेड सिस्टम होता है ये बताया आपको। उसके बाद मैंने आपको बताया प्रॉपर्टीज़ ऑफ थर्मोडायनेमिक सिस्टम एक एक्सटेंसिव होती हैं और एक इंटेंसिव प्रॉपर्टीज़ होती हैं। एक्सटेंसिव और इंटेंसिव में मैंने आपको डिटेल क्लासिफिकेशन दिया कि कौन कौन सी प्रॉपर्टी एक्सटेंसिव है, कौन कौन सी प्रॉपर्टी इंटेंसिव है। उसके बाद मैंने आपका इंट्रोडक्शन कराया स्टेट वेरिएबल से और ये स्टेट फंक्शन से। स्टेट वेरिएबल, स्टेट फंक्शन मैंने आपको क्या बताया था कि ऐसे वेरिएबल जो थर्मोडायनेमिक सिस्टम की इनिशियल और फाइनल स्टेट पर डिपेंड करें उनको हम बोलते हैं स्टेट वेरिएबल। जैसे ये देखिए अपने पास में जो मैंने स्टेट वेरिएबल आपको बताए थे, pressure, temperature, volume, okay, number of mole, enthalpy, entropy, internal energy and Gibbs free energy, ये स्टेट वेरिएबल होते हैं। इतने सारे मैंने स्टेट वेरिएबल लिखाए थे। अगर आपको डिटेल जानकारी जाननी है तो आप मेरे पिछले लेक्चर में जाइए, उसमें मैंने आपको सारी चीज़ें बताई थी। ये स्टेट वेरिएबल ही मैंने लिखे थे जितने होते हैं। और मैंने ये बताया था कि स्टेट वेरिएबल जो होते हैं वो इनिशियल और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करते हैं। जैसे मान लीजिए इस पोजीशन पे प्रेशर है P1, वॉल्यूम है V1 और टेम्परेचर है T1, और इस सीन इस पॉइंट पे प्रेशर है P2, वॉल्यूम है V2 और टेम्परेचर है T2। तो यदि मैं बोलूँगा कि चेंज इन प्रेशर कितना होगा तो रास्ता चाहे ये हो चाहे ये हो, इससे कोई मतलब नहीं है। अगर चेंज इन प्रेशर मैं बताऊंगा तो कितना हो जाएगा P2 two minus P one, और चेंज इन अगर मैं वॉल्यूम बताऊंगा तो delta V equal to V two minus V one, और change in temperature delta T is equal to बच्चों T two minus T one. बिल्कुल सही कहा आपने, T two minus T one. तो ये जो चीज़ें होती हैं इनको हम चेंज इन स्टेट वेरिएबल बोलते हैं। यदि मैं बताऊं एंट्रोपी की बात करूं, यदि एंट्रोपी तो डेल्टा एस इक्वल टू हो जाएगा S two minus S one, ये भी एक स्टेट वेरिएबल है। अगर मैं एंथैल्पी की बात करूं डेल्टा एच इक्वल टू हो जाएगा H two minus H one, ये भी एक स्टेट वेरिएबल है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब हम पढ़ने वाले हैं जो आज का हमारा टॉपिक है, जिसके लिए आज हम यहाँ क्लास ले रहे हैं, हम सबसे पहले आपको पढ़ाने वाले हैं पाथ फंक्शन। पाथ फंक्शन कह लीजिए या इसी को पाथ वेरिएबल कह लीजिए।
कोई फ़र्क नहीं है। या तो आप पाथ फ़ंक्शन कह लें या आप पाथ वेरिएबल कह लें, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों एक ही चीज़ है। पाथ फ़ंक्शन या पाथ वेरिएबल क्या होते हैं? ऐसे वेरिएबल जिनका चेंज थर्मोडायनेमिक प्रोसेस में, ऐसे वेरिएबल जिनका चेंज रास्ते पर डिपेंड करता है, depend on path. The variable change in which depends on path. Thermodynamic process हो रही है, एक आप जा रहे हैं पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, ये कोई थर्मोडायनेमिक प्रोसेस है। जाने के आपके तीन तरीके हैं, एक ये तरीका है, एक ये तरीका है और एक ये तरीका। यदि मैं वर्क की बात करूँ तो पहले तरीके का वर्क है डब्ल्यू वन, दूसरे तरीके का वर्क है डब्ल्यू टू और तीसरे तरीके का वर्क है डब्ल्यू थ्री। तो ये तीनों तरीके से जो वर्क होगा ये अलग-अलग आएगा। W one is not equal to W two is not equal to W three, क्योंकि जो वर्क होता है ना वो होता है पाथ फंक्शन या पाथ वेरिएबल। इसलिए the variable change in which depends on path. Okay, तो डेफिनेशन क्या बनेगी पाथ फंक्शन की? द वेरिएबल्स या द थर्मोडायनेमिक वेरिएबल्स, क्योंकि अब बात तो thermodynamics की हो रही, कोई मैथ की बात तो हो नहीं है। तो the thermodynamic variables, the thermodynamics variable change in which depends on path, on path. तो ऐसे वेरिएबल जिनमें होने वाला चेंज पाथ पे डिपेंड करे उनको हम बोलते हैं कौन से फंक्शन? पाथ फंक्शन या पाथ वेरिएबल। आइए एग्जांपल की बात करें तो एक तो मैंने बता ही दिया बच्चों वर्क, क्या है बच्चों? वर्क। और दूसरा क्या है भाई साहब? हीट। दूसरा क्या है?
Heat.
हीट। हीट अलग-अलग रास्ते पे डिपेंड करती है, आपने सुना होगा कई बार आइसोथर्मल चेंज, सुना है?
Yes sir.
आइसोथर्मल चेंज, जी हाँ।
Change.
तो ये हीट को प्रोवाइड किया जाने वाला रास्ता है कि हीट तुम्हें ऐसे जाना है कि थर्मल आइसोथर्मल चेंज हो, मतलब टेम्परेचर सिस्टम का कांस्टेंट बना रहे, सिस्टम का टेम्परेचर क्या बना रहे?
Constant.
कांस्टेंट बना रहे। दूसरा एडियाबैटिक चेंज, एडियाबैटिक चेंज, तो ये भी एक प्रकार का थर्मोडायनेमिक चेंज है,
Change. Yes sir.
ठीक ना। एक रास्ता ये भी है एडियाबैटिक चेंज का। तो अब धीरे धीरे इनको हम पढ़ना शुरू करते हैं, तो अपने मेन टॉपिक पे आते हैं। अब इतना सब कुछ पढ़ लिया हमने, बताया ये जो चेंज होते हैं ये बेटा सिस्टम का एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चेंज होना। कोई सिस्टम है अपने पास थर्मोडायनेमिक सिस्टम, वो स्टेट ए में है और वो स्टेट बी में चला जाता है। इस चेंज को हम बोलते हैं, ये जो चेंज हो रहा है इस चेंज को हम बोलते हैं थर्मोडायनेमिक प्रोसेस। क्या बोलते हैं?
Thermodynamic.
Thermodynamic process. तो क्वेश्चन बनता है कि what is thermodynamic process.
क्वेश्चन बनता है व्हाट इज थर्मोडायनेमिक प्रोसेस. तो क्या है? Change in a thermodynamic variable of a system, है ना भाई। चेंज होगा तो क्या चेंज होगा? वेरिएबल ही तो चेंज होंगे, है ना।
Yes sir.
या the transition of thermodynamic system from one state to another state या one position to another position.
Another
मगर भाई थर्मोडायनेमिक चेंज तभी माना जाएगा जब थर्मोडायनेमिक वेरिएबल में चेंज हुआ है। ओके, तो चेंज इन थर्मोडायनेमिक वेरिएबल क्या डेफिनेशन बनेगी? Change in thermodynamic variable of a system is called thermodynamic process. क्या बनेगी डेफिनेशन? बोलिए change
change in
in thermodynamics, thermodynamic variable, variable of a system is said to be thermodynamic process. Dynamic process. बोलिए क्लियर है एकदम?
yes sir.
तो ये थर्मोडायनेमिक प्रोसेस कहलाएगी अगर थर्मोडायनेमिक वेरिएबल में चेंज हो रहा है। आइए कुछ हम प्रोसेस देखते हैं थर्मोडायनेमिक प्रोसेस की, कुछ इंपॉर्टेंट प्रोसेस। एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस आती है जिसका नाम है साइक्लिक प्रोसेस। क्या नाम है जिसका?
Cycle
Cyclic process. Cyclic process एक ऐसी महत्वपूर्ण प्रोसेस है जिसमें थर्मोडायनेमिक सिस्टम अपनी इनिशियल स्टेट में आ जाता है। बेटा यूजुअली ये पी और वी हुआ करता है, अभी हालाँकि मैं डिफाइन नहीं कर रहा हूँ क्या हो रहा है, मगर यूजुअली ये क्या होगा? प्रेशर और वॉल्यूम, प्रेशर और वॉल्यूम, ठीक है ना।
volume
चलिए ये मान लेते हैं। अब ये मैं आपको एक थर्मोडायनेमिक सिस्टम दिखाता हूँ। ये ए से चला, बी तक गया, बी से चला, सी तक गया, सी से चला, डी तक गया, और डी से वापस चल करके ए तक आ गया है। मेरे को एरो भी लगाना पड़ेगा जिससे थर्मोडायनेमिक्स प्रोसेस की मेरे को डायरेक्शन पता चले कि हुआ क्या है। ये देखिए ए से लेके बी जा रहा है, मतलब पहले वॉल्यूम इसका कम था और बाद में वॉल्यूम इसका क्या हो चुका है, ज़्यादा, मतलब ये एक्सपेंशन है। क्या है ये?
expansion
एक्सपेंशन है, ठीक है ना।
yes sir.
फिर ये देखिए नीचे आ गया है, ओके। तो क्या हो रही, प्रेशर कम हो रहा है, प्रेशर क्या हो रहा है, कम हो रहा है।
Come
ये देखिए प्रेशर पहले इतना था और फिर इसके बाद यहाँ पे आ चुका है। फिर ये देखिए वापस आ रहा है तो वॉल्यूम कम हो रहा है, तो ये क्या कॉन्ट्रैक्शन है, क्या है ये कॉन्ट्रैक्शन।
contraction
और वापस भैया ऊपर चला गया, ए पर आ चुका है। तो अब देखिए कहाँ से स्टार्ट हुआ था, ए से, और ए पर वापस आ चुका है।
yes sir.
मतलब भैया स्टेट बिल्कुल नहीं चेंज हुई, क्योंकि इनिशियल स्टेट जो थी वो भी क्या थी, ए थी, और जो फाइनल स्टेट है वो क्या है, वो ए है। तो इस तरीके से कोई भी अगर स्टेट वेरिएबल होगा, यदि मैं बोलूंगा डेल्टा स्टेट वेरिएबल, कोई भी स्टेट वेरिएबल होगा उसका चेंज कितना होगा, जीरो, क्योंकि भैया आपकी इनिशियल स्टेट भी वही है और फाइनल स्टेट भी वही है। तो स्टेट वेरिएबल क्या क्या होते हैं, pressure, volume, temperature, enthalpy, entropy बताई थी ना, इंटरनल एनर्जी। तो यदि मैं बोलूं कि साइक्लिक प्रोसेस में delta P change in pressure कितना होता है भाई, जीरो। डेल्टा टी, आंख मूंद करके बोलना है, कितना होता है, zero. Okay, delta P zero, delta T zero, ठीक है ना। डेल्टा वी कितना होता है, zero.
Zero
Delta E internal energy का चेंज कितना होता है, zero.
zero
Delta S entropy, entropy change कितना होता है, ज़ीरो। ओके, डेल्टा एस कितना होता है? ज़ीरो। और डेल्टा यू इंटरनल एनर्जी का चेंज कितना होता है? Zero. Delta E delta U दोनों की चीज़ है। क्लियर हो गया? तो भाई साइक्लिक प्रोसेस में स्टेट वेरिएबल का चेंज कितना होता है? Zero. So we can say in any cyclic process the change in the state variable is zero.
Zero.
But मैंने बताया भाई सब, डेल्टा क्यू पर कोई ज़ोर नहीं चलेगा, क्योंकि ये कौन से वेरिएबल हैं? ये पाथ वेरिएबल हैं। कौन से वेरिएबल हैं?
पाँच
पाथ वेरिएबल या पाथ फ़ंक्शन। और डेल्टा डब्ल्यू भी ज़ीरो के इक्वल नहीं होंगे, क्योंकि ये दोनों कौन से वेरिएबल हैं?
पाँच
इनको पाथ वेरिएबल भी कहते हैं और इनको पाथ फ़ंक्शन भी कहते हैं। ठीक है ना बच्चों?
Yes sir.
इनको पाथ वेरिएबल भी कहते हैं और इनको पाथ फ़ंक्शन भी कहते हैं, इसलिए इन पर कोई चेंजेस का असर नहीं पड़ेगा, बाकी भी पर असर पड़ेगा। चलिए चैप्टर के अंदर डिटेल में एंट्री मारते हैं और चैप्टर के एंट्री मारते ही हमारा सामना होता है टाइप्स ऑफ थर्मोडायनेमिक प्रोसेस। क्योंकि अभी तक तो सुन लिया प्रोसेस होती है, वेरिएबल बदलते हैं। अब भाई वेरिएबल तो बदलेंगे, मगर कैसे बदलेंगे इस चीज़ को समझेंगे। तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं, टॉपिक का नाम है टाइप्स ऑफ थर्मोडायनेमिक प्रोसेस। Processes. हम कई सारी थर्मोडायनेमिक प्रोसेस पढ़ने वाले हैं, इसलिए हम टाइप्स ऑफ थर्मोडायनेमिक प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहली प्रोसेस में जो आपको इंट्रोड्यूस कर रहा हूं भाई साहब, पहली प्रोसेस है थर्मोडायनेमिक प्रोसेस में, जिसका नाम है isothermal process. Isothermal process. Iso का मतलब होता है सेम। आइसो का मतलब क्या होता है?
Same.
सेम, बिल्कुल कांस्टेंट रखना, बदलने नहीं देना है। सेम थर्मल मतलब कि समान टेम्परेचर पे, सेम टेम्परेचर पे जो होने वाली प्रोसेस होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? Isothermal process. यदि डेफिनेशन की बात करूं मैं, डेफिनेशन सेम टेम्परेचर मतलब टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, इसका मतलब डेल्टा टी इक्वल टू कितना? जीरो, टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। So the thermodynamic process which carried out at constant temperature is called isothermal process.
Yes
ऐसी थर्मोडायनेमिक प्रोसेस सिस्टम जिसमें एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रांजिट करेगा, मगर भाई साहब टेम्परेचर सेम रहेगा। यदि यहाँ पर मैं बात करूँ तो इसका प्रेशर P1, वॉल्यूम V1 और टेम्परेचर कितना? T। और यहाँ पर भी जाऊँगा तो प्रेशर P2, वॉल्यूम V2, but temperature कितना? T। देखिए टेम्परेचर में बदलाव नहीं हुआ है, टेम्परेचर दोनों केसेस में सेम बना हुआ है।
yes sir.
तो ऐसा जो प्रोसेस होगी उसको हम क्या बोलेंगे? थर्मोडायनेमिक प्रोसेस। ठीक है ना? तो क्या बोल गया भाई? Isothermal process. कौन सी प्रोसेस?
Isotherm.
आइसोथर्मल प्रोसेस। ठीक है ना? अब एक बहुत ही बढ़िया आपको झकास वाली बात बता देता हूं, जिसको आप नोट बना करके लिख सकते हैं भाई साहब। नोट बना के लिख सकते हैं कि जो आइसोथर्मल प्रोसेस होती है, जो आइसोथर्मल प्रोसेस हुआ करती है उसमें डेल्टा टी इक्वल टू कितना होता है? Zero. Delta T equal to कितना होता है? ज़ीरो। अब बच्चों जो एनर्जी होती है, इंटरनल एनर्जी जो होती है वो टाइम का फ़ंक्शन होती है। किसका फ़ंक्शन होती है? गलत बोल गया, टेम्परेचर का। किसका फ़ंक्शन होती है? टेम्परेचर का। मतलब जितना बड़ा चेंज टेम्परेचर में आएगा उतना बड़ा चेंज किसमें आएगा? इंटरनल एनर्जी में। और मैंने बताया था भैया टेम्परेचर चेंज इक्वल टू कितना? ज़ीरो। यहाँ पे टेम्परेचर चेंज कितना है? ज़ीरो। अब जब एनर्जी, इंटरनल एनर्जी टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है तो टेम्परेचर चेंज ज़ीरो होने पर डेल्टा ई भी कितना होगा? ज़ीरो ही होगा। डेल्टा ई भी कितना होगा? ज़ीरो। जब आपको फिजिक्स में पढ़ाऊँगा तो मैं आपको बताऊँगा, जब मैं आपको फिजिक्स पढ़ाऊँगा तो मैं आपको बताऊँगा कि जो एनर्जी हुआ करती है ई इक्वल टू होती number of mole C P delta T, ये sorry delta E is equal to mu C P delta T, ये फॉर्मूला है इंटरनल एनर्जी का, आएगा फिजिक्स में आएगा। किसमें आएगा? फिजिक्स में। Internal energy del change equal to delta is equal to mu C P delta T. अब खुद देखिए यदि ये ज़ीरो होगा तो ज़ीरो से मल्टीप्लाई होकर ये सब क्या हो जाएगा? ज़ीरो। मतलब यदि ये ज़ीरो तो ये भी क्या हो जाएगा? ज़ीरो। तो याद रखिएगा कि डेल्टा टी ज़ीरो है, टेम्परेचर चेंज ज़ीरो है, इसलिए सिस्टम की इंटरनल एनर्जी में कोई बदलाव नहीं होगा। क्लियर हो गया? सिस्टम की इंटरनल एनर्जी में कोई बदलाव नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? जिसको आप इंटरनल एनर्जी कहते हो, जिसको आप यू के नाम से भी कहते हो, जिसको आप सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी भी बोलते हो, वो सीधे सीधे किस पर डिपेंड करती है? टेम्परेचर पे। किस पर डिपेंड करती है? टेम्परेचर पे। और यदि टेम्परेचर ज़ीरो है तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी भी कितनी होगी भाई साहब? ज़ीरो होगी। ठीक है जी। तो अब हम आगे पढ़ते हैं इसमें आइसोथर्मल लॉ में टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, टेम्परेचर जो होता है कांस्टेंट। और आपका याद होगा आपको कि कांस्टेंट टेम्परेचर में केमिस्ट्री का कौन सा लॉ अप्लाई होता है। टेम्परेचर कांस्टेंट होने के लिए केमिस्ट्री का कौन सा लॉ अप्लाई होता है? तो वो है बॉयल्स लॉ। कौन सा लॉ है? Boyle's law. तो बॉयल्स लॉ जो है वो इस प्रोसेस को गवर्न करेगा, इस प्रोसेस को जो चलाएगा वो कौन चलाएगा? Boyle's law. और बॉयल्स लॉ क्या था? बॉयल्स लॉ कहता था कि at constant temperature, at constant temperature pressure is inversely proportional to volume. Pressure is inversely proportional to volume. Constant temperature में प्रेशर एंड वॉल्यूम के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मतलब यदि वॉल्यूम घटेगा तो प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है ना, और यदि वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रेशर घटेगा। कांस्टेंट टेम्परेचर की बात है, है ना। तो P is inversely proportional to V, क्लियर? तो क्या सीन बनेगा देखिए इसमें, कांस्टेंट टेम्परेचर में प्रेशर यदि बढ़ेगा तो वॉल्यूम घट जाएगा। क्या सीन बनेगा देखिए इसमें, ग्राफ क्या बनता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ, यहाँ पे P ले लीजिए, यहाँ पे V ले लीजिए, ठीक है ना। और PV जो ग्राफ बनेगा बेटा वो ऐसा बनेगा, इस टाइप का। ये देखिए क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पे अगर V की वैल्यू आप बहुत बड़ी रख देंगे, इन्फानाइट V, इसको सॉल्व कर लेंगे थोड़ा सा तब आपको समझ में आएगा। P is equal to proportional हटेगा, कांस्टेंट आएगा, कांस्टेंट अपॉन V। अब जरा V की वैल्यू इन्फानाइट रख करके देखिए, अगर V की वैल्यू यदि आप इन्फानाइट रखेंगे तो P is equal to K upon infinite, बोलिए कितना हो गया, जीरो। मतलब यदि V बढ़ता जाएगा तो प्रेशर की वैल्यू क्या होती जा रही है, जीरो होती जा रही है, कम हो जाएगी, बोलिए ऐसा नो।
Yes sir.
और यदि आप V को जीरो रख दीजिए, V को कम करिए कम करिए कम करिए, जीरो रख दीजिए V को, तो P is equal to K upon V है, तो K upon zero करके देखिए आंसर कितना आ गया, इन्फानाइट। मतलब यदि वॉल्यूम को आप कम करते करते ला रहे हो यहाँ पे तो प्रेशर कितना हो रहा है भाई साहब, इन्फानाइट। कितना हो रहा है, आ गया समझ में ना।
Infinite.
तो ये ग्राफ इसलिए बनता है। ये जो ग्राफ की एक लकीर है, इस ग्राफ को बोलते हैं, इस ग्राफ का नाम है आइसोथर्म। क्या बोलते हैं बेटा, Isotherm.
Isotherm.
यदि इस एक लकीर को बात बोला जाए तो यहाँ पे ये आइसोथर्म है। ये क्या है, आइसोथर्म। मैं आपको एक और ग्राफ दिखाता हूँ, उससे आपको और ज़्यादा क्लियर होगा। ये देखिए, मैं एक आपके सामने एक टिपिकल पीवी ग्राफ बना रहा हूँ। ये P है सीन और ये क्या है, V। और मैं आपके सामने अलग अलग आइसोथर्म दे रहा हूँ। ये पहला सीन, ये दूसरा सीन और ये तीसरा सीन।
T
ये अलग अलग टेम्परेचर में है भाई साहब, टी वन, टी टू और क्या टी थ्री, अलग अलग टेम्परेचर के आइसोथर्म है।
T three.
ये एक अलग टेम्परेचर पे लिया गया है, एक अलग टेम्परेचर पे लिया गया है, एक अलग टेम्परेचर पे लिया गया है, क्योंकि टेम्परेचर वेरिएशन पे आइसोथर्म बदलते हैं। ठीक है, तो पहली प्रोसेस मैंने आपको सिखा दी है आइसोथर्मल प्रोसेस। जब आप फिजिक्स में काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस पढ़ेंगे तो भी वहाँ पे फिर से आएगा ये टॉपिक, जहाँ हमने बता दिया है वहाँ भी बताएँगे, दोबारा बताएँगे। चलिए सेकेंड लॉ पढ़ते हैं। सेकेंड लॉ कहलाता है आइसोबारिक प्रोसेस। लॉ नहीं, प्रोसेस पढ़ रहे थे। तो सेकेंड प्रोसेस है आइसोबैरिक प्रोसेस। कौन सी प्रोसेस? आइसोबैरिक प्रोसेस, ठीक है ना। बैर बार क्या नापता है? बार यानी प्रेशर नापने की यूनिट है, बार बार प्रेशर नापने की यूनिट है। तो भैया बार यानी प्रेशर कांस्टेंट होगा, मतलब डेल्टा पी इक्वल टू कितना, जीरो।
Zero.
मतलब जो पहला प्रेशर होगा P one equal to P two equal to P three equal to P N, मतलब प्रेशर सेम बना रहेगा चाहे वॉल्यूम कुछ भी हो।
P
तो बहुत ही सिंपल सा लॉ है आइसोबैरिक प्रोसेस, ठीक है ना। और जब प्रेशर कांस्टेंट होता है, है ना, प्रेशर कांस्टेंट होता है तो क्या लॉ लगेगा? प्रेशर यदि कांस्टेंट होता है, प्रेशर के कांस्टेंट होने पर लगता है V proportional to T, V proportional to T। At constant pressure V is proportional to T। बेटा इस लॉ को हम लोग बोलते हैं चार्ल्स लॉ। क्या बोलते हैं?
Charles law. समझ में आ गया?
Yes sir.
तो कांस्टेंट प्रेशर में V proportional to T ये होता है और चार्ल्स लॉ लगता है इसमें। तो यदि मैं आपको यहाँ पर ग्राफ बना के दिखाऊं, PV ग्राफ, ये P है और ये क्या है, V है, तो आपको पता है वॉल्यूम कुछ भी हो प्रेशर हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा।
V
तो ये कौन सी प्रोसेस है, आइसोबैरिक प्रोसेस। कौन सी प्रोसेस है, isobaric process, ठीक है ना।
isobaric
यदि मैं प्रेशर और टेम्परेचर के बीच का ग्राफ बनाऊं, ये P, sorry pressure तो बदल ही नहीं रहा है, वॉल्यूम और टेम्परेचर V और T, तो ग्राफ कैसा जाएगा, स्ट्रेट लाइन जाएगा। क्यों जाएगा, क्योंकि चार्ल्स लॉ ने कह रखा है V proportional to T, तो V और T के बीच में ग्राफ कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन, क्योंकि सीधी रिलेशनशिप है सिंगल पावर की। ओके, तो ये आइसोबैरिक प्रोसेस है। नॉर्मल लाइफ में आइसोबैरिक प्रोसेस का आपने एग्जाम्पल देख रखा होगा। नॉर्मल लाइफ में आइसोबैरिक प्रोसेस का एग्जाम्पल क्लियर है आपके सामने में। Volume proportional to temperature, volume proportional to temperature. खुला ढक्कन ले लीजिए, खुले ढक्कन में तपेले में दूध भर दो भाई साहब, क्या भर दो, दूध भर दो, और दूध भर करके भैया इसको गर्म कर दो। दूध भर के क्या कर दो, इसको गर्म कर दो। अब आप कहोगे भैया प्रेशर क्यों कांस्टेंट है, क्योंकि बाहर से जो ऊपर से लग रहा है कौन सा प्रेशर है, वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर। बोलिए वन एटीएम, बोले हाँ या ना। कुछ भी हो क्या ये बदलेगा, नहीं बदलेगा, बिल्कुल नहीं बदलेगा। बोलिए हाँ या ना। अब ये नहीं बदलेगा तो दूध उफना करके या कोई भी गैस होगी जितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगी वो किस पे डिपेंड करेगी, टेम्परेचर पे। किस पे डिपेंड करेगा, टेम्परेचर पे। तो मैं अंदर का जो मिल्क है उसका बढ़ता जाता है उसका वॉल्यूम, तो क्या लिखोगे, V proportional to temperature, V proportional to temperature. कब, at constant pressure, at constant pressure. तो खुले ढक्कन में भैया दूध का उबलना, पानी का उबलना, ये सब जो प्रोसेस हैं, ये कौन सी प्रोसेस है, ये आइसोबैरिक प्रोसेस है, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं आइसोकोरिक प्रोसेस। आइसोकोरिक प्रोसेस देखते हैं। नेक्स्ट प्रोसेस है आइसोकोरिक प्रोसेस। आइसोकोरिक, आइसोकोरिक का मतलब होता है change in volume equal to zero. Change in volume equal to, मतलब वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं होगा।
zero
आइसोकोरिक में वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है ना। देखिए इसका ग्राफ बनाते हैं तब आपको समझ में आएगा। आइसोकोरिक प्रोसेस का ग्राफ बनाता हूं मैं। ये P है और ये V है, ठीक है, ये P है और ये V है। आप देखिए वॉल्यूम बिल्कुल फिक्स कर देता हूं मैं। ये देखिए ये वॉल्यूम जो भी यहाँ पे है, वॉल्यूम मान लीजिए K litre है, कितने लीटर, K litre.
K
तो देखिए इस स्टेट में भी कितना है, P की इस स्टेट में भी वॉल्यूम K ही है। P यहाँ पे पहुंच गया तो वॉल्यूम कितना है, K है, मतलब वॉल्यूम यहाँ पे कांस्टेंट है, तो इसको हम बोलते हैं आइसोकोरिक प्रोसेस, ठीक है ना।
yes sir.
तो यहाँ पर जो लॉ लगेगा, ठीक है ना, आइसोकोरिक प्रोसेस में जो लॉ लगता है, law of pressure, law of pressure, Gay-Lussac's pressure law जो लगता है वो लगता है आइसोक्रोसिकोरिक प्रोसेस में।
Pressure
V कांस्टेंट है तो क्या लगेगा, P proportional to T, P proportional to T। यदि आप यहाँ पे प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में ग्राफ खींचेंगे तो स्ट्रेट लाइन जाएगा क्योंकि दोनों एक दूसरे के प्रोपोर्शनल है, सिंगल पावर से P proportional to T। ये है गेलुसैक्स लॉ। प्रेशर का कौन सा लॉ, गेलुसैक्स लॉ, ठीक है ना जी बच्चे। तो ये pressure is proportional to temperature, ये गेलुसैक्स लॉ से ये एक दूसरे के प्रोपोर्शनल हो जाएंगे। डन, कोई प्रॉब्लम तो नहीं ना। So P is proportional to T, Gay-Lussac's law से ये कौन सा प्रोसेस है, आइसोकोरिक प्रोसेस। देखिए कोरिक में क्या होता है, वॉल्यूम फिक्स रहता है, वॉल्यूम नहीं बदल रहा है, डेल्टा we equal to कितना हो गया, जीरो। ठीक, एग्जाम्पल इसका देख लेते हैं अपनी लाइफ में क्या एग्जाम्पल इसका। इसका एग्जाम्पल हम लोग का बहुत ही कॉमन है, प्रेशर कुकर। प्रेशर कुकर जो हम अपनी डे टू डे लाइफ में प्रेशर कुकर यूज करते हैं वो इसी का एग्जाम्पल है। देखिए प्रेशर कुकर में एक ढक्कन लगा होता है, ओके, ये तपेला हुआ करता है और इसके ऊपर आकर के वो ढक्कन फिक्स हो जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे सेफ्टी वॉल्व लगी रहती है और ये ऐसे कुछ ऐसा होता है ना जी, इस टाइप का प्रेशर कुकर हुआ करता है। तो जब आप इसको गर्म करते हैं, हीट देते हैं, अब देखो भैया वॉल्यूम तो कांस्टेंट है, अंदर पानी भरा हुआ है, उसके लिए वॉल्यूम, पानी है गैस है जो भी, उसका वॉल्यूम फिक्स है, ये भी वॉल्यूम क्या है उसका फिक्स है, मतलब we constant हो गया। अब जितना ज़्यादा टेम्परेचर देंगे, टेम्परेचर बढ़ाएंगे यदि, तो अंदर क्या बढ़ेगा, गैस का प्रेशर बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा, गैस का प्रेशर। तो इसको मैं कहूँगा P is proportional to temperature, pressure is proportional to temperature.
temperature yes sir
बोलिए क्लियर है? चलिए, तो ये हो गया अपने पास में प्रेशर कुकर किस प्रोसेस में काम करता है, आइसोकोरिक में। किस में काम करता है, आइसोकोरिक में।
isochoric
डन। चलिए देखिए अब अगली प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। काफ़ी सारी प्रोसेस हमने देख ली है, अब अगली प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। अगली प्रोसेस है एडियाबैटिक प्रोसेस। एडियाबैटिक प्रोसेस सुनते जाइए और जहां ज़रूरत हो लिखते हुए जाइएगा। एडियाबैटिक प्रोसेस, एडियाबैटिक प्रोसेस का एक मूल मंत्र है delta Q equal to zero, मतलब इस प्रोसेस में कोई हीट चेंज नहीं होगी। हीट चेंज इक्वल टू कितना, जीरो। इसमें कोई हीट चेंज नहीं होगी। तो एडियाबैटिक प्रोसेस का पीवी ग्राफ आप देख लो क्या होता है। पीवी ग्राफ ये है पी और ये है वी। आपको मैं पहले आइसोथर्मल का ग्राफ दिखाता हूं। आइसोथर्मल का ग्राफ आपने इस तरीके से बनाया था, बनाया था ना, आराम वाली फिसल पट्टी है ना, स्लाइडिंग आराम वाली। और ये देखिए थोड़ा सा ये जो होगा ये थोड़ा सा तेज वाला होगा, ये देखिए। तो ये एडी, ये कौन सा है, एडियाबैटिक है। ये कौन सा है, एडियाबैटिक। तो ये जो ग्राफ आपको दिख रहा है ये पीवी का, ये एडियाबैटिक है। और ये जो दिख रहा है ये कौन सा है, आइसोथर्मल है। क्या है ये, हाँ भाई साहब, तो ये जो प्रोसेस है ये आइसोथर्मल है, राइट में जो बनी हुई है, और जो लेफ्ट में आपको प्रोसेस दिख रही है ये कौन सी है?
Adiabatic
adiabatic. तो थोड़ा सा फर्क है बस। एडियाबैटिक में जो होता है heat change equal to zero होता है, और आइसोथर्मल में क्या होता है? Temperature change equal to zero. इसमें हीट कांस्टेंट होती है, इसमें टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। चलिए ठीक है, तो आपको मैंने बताई different different type of thermodynamic process अभी तक बताई गई। थर्मोडायनेमिक प्रोसेस मैंने आपको बता दी, आइसोथर्मल बता दी, मैंने आपको आइसोकोरिक बता दी, मैंने आपको आइसोबैरिक बता दी, मैंने आपको एडियाबैटिक बता दी, मैंने आपको साइक्लिक प्रोसेस बता दी। अब मैं दो प्रोसेस थोड़ा डिटेल में और डील करूंगा, है ना, टाइप ऑफ प्रोसेस में और डील करूंगा। तो थर्मोडायनेमिक प्रोसेस के और अंदर चलते हैं। अब थोड़ा सा यहाँ से कठिनाई बढ़ जाएगी, थर्मोडायनेमिक प्रोसेस में थोड़ी सी कठिनाई यहाँ पे और बढ़ जाएगी। दो टाइप की प्रोसेस में और पढ़ा रहा हूँ बेटा। एक प्रोसेस का नाम है रिवर्सिबल, रिवर्सिबल प्रोसेस, एक है रिवर्सिबल और एक है इरिवर्सिबल। एक है रिवर्सिबल और एक है इरिवर्सिबल, ठीक है ना।
yes
ये जो रिवर्सिबल प्रोसेस होती है ये एक आइडियल प्रोसेस है। कैसी प्रोसेस है?
ideal process.
Ideal है। ये प्रैक्टिकल नहीं पा सकते हो आप, ये केवल सपनों की बात है, ये आइडियल प्रोसेस है, समझ गए ना। कोई भी थर्मोडायनेमिक सिस्टम हंड्रेड परसेंटली रिवर्सिबल कभी नहीं होता है, ठीक है भाई। हंड्रेड परसेंट कोई थर्मोडायनेमिक सिस्टम रिवर्सिबल नहीं होता है, और इरिवर्सिबल होता है भैया, ये तो प्रैक्टिकल है।
नहीं हो
आपका पानी ठंडा हो गया है थर्मस में रखे हुए तो ठंडा हो जाएगा, ये प्रोसेस प्रैक्टिकल है, ये प्रोसेस बिल्कुल प्रैक्टिकल है, और ये प्रोसेस जो है क्या है, आइडियल है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं, देखते हैं इस आइडियल प्रोसेस के बारे में आगे बात करते हैं। डेफिनेशन लिखाता हूं इस प्रोसेस की। देखिए जो रिवर्सिबल प्रोसेस होती है, a process which occurs in infinitely small step, ये जो प्रोसेस होती है ये इनफाइनाइटली स्मॉल स्टेप में होगी। क्यों? मैं कहूंगा ये प्रोसेस रिवर्सिबल है, मतलब ए से बी में जाएगी और बी से ए में जाएगी। ए से, बेटा इसको म्यूट कर लो, ए से बी में जाएगी और फिर किस में जाएगी, बी से ए में, फिर इधर जाएगी, फिर इधर वापस आएगी, फिर इधर जाएगी, फिर वापस आएगी, मतलब कभी रुकने वाली नहीं है। तो हमने क्या कहा कि a process occurs in infinitely small steps, ठीक ना। तो लिखेंगे it occurs in infinitely small step. Small step की तरफ मैं क्यों जोर दे रहा हूं, स्मॉल स्टेप की तरफ छोटे छोटे स्टेप होते हैं और ये प्रोसेस जो होती है स्लो होती है। क्या होती है बेटा?
स्लो
स्लो होती है। देखिए मेरी सारी बातों को रिलेट करके आपको ज्ञान मिलेगा, एकदम से सोचोगे ये बन जाए तो नहीं बनेगा, तो सबको लास्ट में आपको एट the end आपको जोड़ना पड़ेगा। तो ये प्रोसेस जो होती है स्मॉल स्टेप में होती है, इसके वजह से स्लो होती है।
Okay, it takes infinite time to finish.
Sir.
भैया देखा जाए तो फिनिश ही नहीं होगी क्योंकि रिवर्सिबल है, तो जो फिनिश ही नहीं हो रहा था उसको हम कहाँ पर फिनिश मानेंगे? इनफाइनाइट टाइम पे। तो क्या बनेगा? इट टेक्स, क्या बनेगा Om? It takes infinite time to finish.
Infinite to finish.
ये फिनिश होने में इनफाइनाइट अनंत समय लेगी, इनफाइनाइट टाइम लेगी, ठीक है ना।
Yes.
अगला, ये जो प्रोसेस होगी ये बहुत स्लो होगी। क्या होगी ये प्रोसेस? बहुत स्लो।
Slow.
और एक लाइन अगली और जो बहुत काम की है, each step, each step is in equilibrium with previous step. Her step अपने पहले वाले स्टेप के साथ किसमें होगा? इक्विलिब्रियम में होगा। हर स्टेप अपने पहले वाले के साथ किसमें होगा? इक्विलिब्रियम में होगा। हर स्टेप, अगला स्टेप अपने पिछले वाले के साथ किसमें होगा?
Equilibrium.
इक्विलिब्रियम में होगा। ठीक, मतलब एक साइक्लिक प्रोसेस में इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट्स ऑलवेज। इक्विलिब्रियम हमेशा बना रहेगा। क्या बना रहेगा इक्विलिब्रियम?
हमेशा बना
हमेशा। प्रक्रिया के प्रत्येक क्षण में, जो प्रोसेस है उसके हर एक क्षण में एक इक्विलिब्रियम बना रहेगा। यार ये इक्विलिब्रियम क्या है शायद आप लोगों को समझ में नहीं आता होगा। आप सोचते होगे इक्विलिब्रियम क्या है। आपको पता है धरती में हर एक इंसान मरता है और उसके बदले में इंसान क्या होता है?
यस सर।
जन्म लेता है। बोलो हाँ ना। तो भैया जितने मरें और उतने जन्म लें, इस प्रोसेस को बोलते हैं इक्विलिब्रियम मेंटेन है।
उतने जल्दी।
यहाँ से देखिए कॉन्सेंट्रेशन कम हो रही है एक प्रोसेस की, है ना, मतलब लोग मरते जा रहे हैं, है ना, और यहाँ से लोग जन्म लेते जा रहे हैं।
यस यस सर।
बोलिए ऐसा नो।
ज़्यादा हो रही है।
तो भैया देखिए यहाँ से शुरुआत में इसकी कंसंट्रेशन बड़ी तेजी से घटी, बोलो हाँ, फिर धीरे धीरे आके कंट्रोल हो गई।
Yes.
यहाँ पर देखिए शुरुआत में इसकी कंसंट्रेशन बड़ी तेजी से बढ़ी, फिर स्लोप कमजोर हो गया, मतलब धीरे धीरे आके ये कॉन्स्टेंटली हो गई। अब दोनों यहाँ पे क्या हो रहा है कि जितना जिस रेट से ये घट रहा है उस रेट से ये बढ़ रहा है, दोनों का सेम रेट है। तो ये जो पोजीशन आती है इसको हम बोलते हैं इक्विलिब्रियम। क्या बोलते हैं?
Equilibrium.
ठीक है ना भाई साहब, ये होता है इक्विलिब्रियम का मतलब कि एक की कंसंट्रेशन घटना और दूसरे की उसी रेट से कंसंट्रेशन बढ़ना। तो यहाँ तक इक्विलिब्रियम स्थापित नहीं था, इक्विलिब्रियम यहाँ पर मेंटेन नहीं था, बट जैसे ये स्टेट आई इसका मतलब इक्विलिब्रियम मेंटेन हो चुका है। समझ गए ना? अब आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि इक्विलिब्रियम क्या है। तो भाई अब इसको हम अंडरस्टैंड करने के लिए हम एक थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट आपको बता रहे हैं।
हम क्या अंडरस्टैंड करने जा रहे हैं? हम आपको साइक्लिक प्रोसेस आपको हम समझाने जा रहे हैं कि साइक्लिक प्रोसेस कैसी होती है। उस सॉरी साइक्लिक नहीं, रिवर्सिबल, कौन सी प्रोसेस?
Reverse.
रिवर्सिबल प्रोसेस कैसी होती है उसको समझाने के लिए मैं आपको एक छोटी सी एक्टिविटी बता रहा हूँ। टू अंडरस्टैंड, है ना, टू अंडरस्टैंड, हम इसको अंडरस्टैंड करने जा रहे हैं। इन इनफाइनाइटी, इनफाइनाइटिसिमली इस step the system will be in equilibrium. ठीक है, इस एक्टिविटी को देखेंगे आप। सबसे पहले मैं आपके सामने सीन बता रहा हूं एट स्टार्ट। स्टार्ट में क्या सीन था, ये देखिए मेरे पास एक पिस्टन, सिलेंडर पिस्टन असेंबली है, ये सिलेंडर है, इसके ऊपर एक पिस्टन लगा हुआ है। ठीक है जी, इसके ऊपर क्या लगा हुआ है, एक पिस्टन, ये पिस्टन है और इस पिस्टन के ऊपर चार वेट रखे हुए हैं, एक दो तीन चार, ये चार वेट है और चार वेट इधर है, एक दो तीन चार। ठीक है, ये चार वेट मिलकर के क्या कर रहे होंगे, इस पे प्रेशर लगा रहे होंगे, लगा रहे होंगे।
Yes sir.
इक्विलिब्रियम मेंटेन है, इक्विलिब्रियम क्या है, तो जितना ऊपर का प्रेशर है उतना ही अंदर का प्रेशर एग्जर्ट हो रहा होगा।
Maintain.
ऊपर के वेट का जितना प्रेशर है उतना अंदर का प्रेशर एग्जर्ट हो रहा होगा। क्लियर है?
Yes sir.
और क्या लिख सकता हूं मैं, outside pressure equal to inside pressure, जितना बाहर का प्रेशर है उतना अंदर का प्रेशर है। अब देखिए मैं इक्विलिब्रियम बिगाड़ने की कोशिश करता हूं मगर फिर भी इक्विलिब्रियम मेंटेन रहेगा। मैं इक्विलिब्रियम बिगाड़ने की कोशिश करूंगा और इक्विलिब्रियम क्या रहेगा, मेंटेन रहेगा।
Main.
यही खास बात है किसकी, रिवर्सिबल प्रोसेस की। किसकी बात है ये, रिवर्सिबल प्रोसेस।
Reverse.
ये आपको लिखने को आता है एग्जाम में भैया कि रिवर्सिबल प्रोसेस के फीचर्स लिखो, तो आपको लिखना पड़ेगा कि इक्विलिब्रियम मेंटेन रहता है, प्रोसेस एकदम स्लो होती है, ठीक है ना, और प्रोसेस इन्फानाइट स्टेप में हुआ करती है, ये लिखने को आएगा। देखिए क्या होगा, अब मैंने ऊपर से एक वेट उठा लिया स्लोली, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ थे, मैंने इधर कर दिया एक दो तीन और इधर एक दो तीन चार। बोलो जी, तो जैसे मैंने यहाँ पर प्रेशर कम किया तो प्रेशर क्या हो जाएगा, कम।
Yes sir.
अब प्रेशर हो जाएगा पी था पहले, पी में से कितना माइनस हो गया, डीपी। अब जब ऊपर से भी कम होगा तो नीचे भी गैसेस का प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, अंदर भी प्रेशर कितना हो जाएगा, पी माइनस डीपी।
D P.
बोलो यस और नो। बताइए पहले इक्विलिब्रियम मेंटेन था कि नहीं था?
Yes sir. Maintain.
इक्विलिब्रियम पहले मेंटेन था कि नहीं था?
Yes sir.
और अभी भी इक्विलिब्रियम बिगड़ गया कि मेंटेन है?
Maintain.
बिल्कुल सही। तो मैं क्या कह रहा हूं कि इनफाइनाइट इस इनफाइनाइटिसमली स्मल में ए, बहुत सारे इनफाइनाइट स्टेप्स में ये प्रोसेस होती है और हर प्रोसेस में इक्विलिब्रियम मेंटेन रहता है। आई बात समझ में?
Yes sir.
क्लियर? हर प्रोसेस में इक्विलिब्रियम मेंटेन रहता है। डन? Any problem?
No sir.
हाँ, तो आपने क्या देखा भाई इसमें, इस एक्टिविटी में आपने क्या देखा? On removing a weight, on removing a weight, मैं इस वाले सीन की बात कर रहा हूँ। देखिए शुरुआत में तो प्रेशर पी था, ऊपर का भी नीचे का भी था। On removing a weight outside and inside pressure decreases by the amount dP. देखा आपने?
Yes.
On removing weight outside and inside pressure decreases by the same amount and the system remains in equilibrium.
Lip.
समझ में आ गया? क्लियर?
Yes sir.
हाँ, अब देखिए, अ, अपने पास जो इक्विलिब्रियम है इसकी शर्त क्या होती है? रिवर्सिबल प्रोसेस की इक्विलिब्रियम की शर्त क्या होती है? इस शर्त को आपको नोट करना पड़ेगा। हियर जो ड्राइविंग फोर्स होता है, driving force is greater than opposing force. Driving force is greater than opposing force.
Four.
अब ड्राइविंग फोर्स का काम यहाँ पर कौन करेगा? देखिए सबसे पहले ये क्या था, ड्राइविंग फोर्स शुरू में जो लग रहा था इसका नाम क्या था? पी। क्या नाम था?
P.
P. और अपोजिंग फोर्स क्या बन गया? P minus delta P. Driving force कौन है? जो प्रोड्यूस, जो प्रोसेस करना चाहे, जो प्रोसेस करना चाहे। तो ड्राइविंग फोर्स वो है जो प्रोसेस करना चाह रहा है और अपोजिंग फोर्स वो है जो प्रोसेस रोकना चाह रहा है। ड्राइविंग फोर्स वो है जो प्रोसेस करना चाह रहा है और अपोजिंग फोर्स वो है जो प्रोसेस को रोकना चाह रहा है।
रोकना।
ये देखिए, जो प्रोसेस को, प्रोसेस को रोका जब मैंने तो नया वाला फोर्स क्या लगा? P minus D P। जब मैंने प्रोसेस को बिगाड़ा तो नया वाला फोर्स क्या लगा? P minus D P। तो याद रखिएगा कि हमेशा, अ, कौन सा प्रोसेस बोल रहा था मैं, इस आपका रिवर्सिबल प्रोसेस में driving force P is always greater than P minus D P. P minus D P. Force P कौन है? जो प्रोसेस करना चाहे, करना चाहे। और P minus D P कौन है? जो प्रोसेस को रोकना चाहे, रोकना चाहे। तो बच्चों ये आपका क्लियर हो चुका है, यहाँ तक मैंने आपको बता दिया। कौन सी प्रोसेस बता दी मैंने बेटा आपको बताइए? रिवर्सिबल प्रोसेस, ठीक है ना। अब रिवर्सिबल बनती है आपको तो इरिवर्सिबल भी आपको समझ में आएगी। अब हम इरिवर्सिबल प्रोसेस के बारे में आपको बात करते दिखाते हैं कि इरिवर्सिबल प्रोसेस क्या होती है। तो रिवर्सिबल प्रोसेस में देखा कि ये प्रोसेस सो हो, स्लो होती है और इनफाइनाइट स्टेप्स में हुआ करती है। अब हम डिटेल डिस्कशन कर रहे हैं इरिवर्सिबल प्रोसेस का। The process which occurs in finite time. क्या है भैया? इरिवर्सिबल है ना, मतलब एक स्टेप से दूसरे स्टेप पे पहुँच के रुक जाएगी, मतलब इसको कितना टाइम लगेगा? फाइनाइट टाइम। कितना टाइम लगेगा?
Finite
Finite time. The process which occurs in finite time और एट वंस। एट वंस मतलब बेटा एक बार में, एट वंस मतलब एक बार में। और ये प्रोसेस जो होती है बेटा ये स्लो नहीं होगी, ये क्या होगी? फास्ट होगी। क्या होगी ये प्रोसेस?
fast
fast होगी, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा भैया, मैंने इसमें क्या बताया था, पहले पिछली वाली जो प्रोसेस थी मैंने उसमें बताया था कि जो इक्विलिब्रियम होता है वो एवरीवेयर मेंटेन रहता है, इक्विलिब्रियम हर जगह मेंटेन रहता है, है ना। Each and every step equilibrium will be maintain, है ना। ये देखिए equilibrium exist always, equilibrium exist always, ये मैंने बताया था।
always
बट इसमें ऐसा नहीं है। किस बारे के मैं बात कर रहा हूँ? इरिवर्सिबल वाले में ऐसा नहीं है। इसमें इक्विलिब्रियम जो होगा ऑलवेज एग्जिस्ट नहीं करेगा। इसका जो इक्विलिब्रियम है वो इनिशियली और फाइनली एग्जिस्ट करेगा, बीच में एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो यहाँ पे मैं ये लाइन लिखता हूँ, equilibrium exists only, uh, initially and finally, not in between, not in between. भाई उसमें हर जगह इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट कर रहा था, इसमें शुरुआत में और अंत में इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट करेगा, बीच में इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है ना। प्रारंभ और अंत के अलावा इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट नहीं करेगा। एक्सप्लेनेशन करते हैं अपन, वही एक्सप्लेन करते हैं। एक्सप्लेनेशन थोड़ा धैर्य बना के रखिए भैया, क्योंकि ये थोड़ा कठिन है टॉपिक, रॉकेट साइंस नहीं है कि समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। देखिए इसका एक्सप्लेनेशन करते हैं। एक सडन प्रोसेस लेता हूं मैं, एक सडन प्रोसेस मतलब बिल्कुल जल्दी से। ये मेरे पास एक सिलेंडर पिस्टन असेंबली है, एक दो तीन चार, और ये देखिए चार, ठीक है ना। यहां से प्रेशर लग रहा है पी, क्या लग रहा है प्रेशर?
P
P. उल्टा प्रेशर यहां से लग रहा है पी, ठीक है ना। अब सडनली आपने इसको धड़ाक से हटा लिया एक को, सडनली ऑल पूरे के पूरे वेट को हटा दिया आपने, क्योंकि कस-, कौन, कौन सी प्रोसेस है?
hmm
फास्ट प्रोसेस है। स्लो प्रोसेस में हम धीरे धीरे वेट हटा रहे थे, एक पहले ही हटाया फिर ये हटाया। इसमें हमने क्या किया, एकदम से मैंने सारे के सारे वेट हटा लिए, लो पूरे। क्या हो गया?
पूरे के पूरे वेट हटा लिए, तो पूरे के पूरे वेट हटा लिए तो ऊपर का प्रेशर क्या हो गया, रिड्यूस हो गया P माइनस डेल्टा P से, बोलो हाँ। मगर इतना जल्दी हटाया है कि नीचे के प्रेशर को एडजस्ट होने का मौका नहीं मिला है। नीचे का प्रेशर अभी भी क्या बना हुआ है, P बना हुआ है। बोलिए ऐसा नो। तो देखिए ध्यान से, यहाँ पे ड्राइविंग फोर्स छोटा हो गया है और ड्रिवन फोर्स क्या हो गया है, ज़्यादा। ये नो।
Yes sir.
तो मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि मैंने सडनली जो वेट हटाया है, लिखें by suddenly removing outside weight, तो मैं लिखूँगा by suddenly removing outside weight, outside weight. So भैया देखिए बाहर बाहर से आपने सडनली वेट हटा लिया, नहीं हटाया है, तो इसलिए बाहर का प्रेशर तो रिमूव हो गया है, <coughs> डिक्रीज हो गया, सॉरी, बाहर का प्रेशर हो गया P minus delta P, yes और no.
Yes sir. Yes
Outside pressure decreases, yes और नो, डिक्रीज हो गया है। और ये जो डेल्टा पी है ये क्या है, बहुत छोटा है कि बहुत लार्ज है? बहुत लार्ज है, क्योंकि आपने बहुत सारा वेट हटाया है। हटाया कि नहीं हटाया?
yes sir.
So where delta P is very large, delta P is very large, ठीक है ना।
Large.
एज अ रिजल्ट, अब इतना जल्दी से हटाया है तो क्या हो, जैसे सटाक से हटाओगे यहाँ का प्रेशर तो बना हुआ है, मेंटेन है, सटाक से गैस को क्या कर देगा, एक्सपेंड कर देगा, सुई फटाक से धक्का मारेगा ना, और गैस एक्सपेंड होके कहाँ तक आ जाएगी, ऊपर आ जाएगी। Delta P is very large, in result gas expand very fast, gas क्या हो जाएगी, एक्सपेंड वेरी फास्ट, है ना, क्लियर है?
Very fast. Yes sir.
हाँ, gas expand very fast and stops expanding, और इसके बाद कब तक एक्सपेंड होगी, जब तक कि अंदर का प्रेशर भी P माइनस डेल्टा P ना बन जाए।
Yes sir.
गैस कब एक्सपेंड होना बंद होगी, जब ऊपर का प्रेशर और नीचे का प्रेशर क्या हो जाएगा, बराबर इक्वल हो जाएगा, तो अंदर का P माइनस डेल्टा P ना बन जाए, और उसके बाद इक्विलिब्रियम फिर एग्जिस्ट हो जाएगा। मतलब इक्विलिब्रियम कब था, शुरू में था, बोलो जी हाँ है ना, शुरू में था, बीच में नहीं है क्योंकि बीच में पिस्टन को खसका रहा है, बोलो हाँ, और अंत में फिर से इक्विलिब्रियम मेंटेन हो गया।
Yes
कब मेंटेन हो गया, जब ऊपर का भी प्रेशर हो गया P माइनस डेल्टा P और नीचे का भी प्रेशर हो गया P माइनस डेल्टा P।
P
तो यही मैं आपको जब से बता रहा था कि इसमें स्टार्ट में और एंड में इक्विलिब्रियम तो होगा, मगर इन बिटवीन इक्विलिब्रियम नहीं होगा।
नहीं हो।
सच बताओ समझ में आया कि नहीं आया? आ गया ना, तो बड़ी बात है ये। अब देखिए भैया, पिछले बार में क्या था, पिछले बार में जो है हियर ड्राइविंग फोर्स, यहाँ पे जो ड्राइविंग फोर्स है बहुत ही बड़ा होगा। यहाँ पे पिछले बार में क्या था, ड्राइविंग फोर्स जो है अपोजिंग फोर्स से थोड़ा सा बड़ा था, और यहाँ पर ड्राइविंग फोर्स, क्योंकि ये जो डिफरेंस है भैया बहुत ही भयंकर बड़ा है, समझ गए ना।
बड़ा। Yes sir.
हाँ, तो here driving force is very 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 greater than opposing force. समझ में आया कि नहीं आया? Driving force is very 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 greater than opposing force, मतलब P is very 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 greater than P minus delta P. Clear ना? और याद रखिएगा इस बात को कि केवल स्टार्ट में और एंड में ही इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश होता है, इन बिटवीन कोई इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश नहीं होता है।
नहीं यस Yes sir.
डन, क्लियर हुआ?